Hello kids, once again welcome back to my channel NEETAIIMSBiology BIOMANIA। और बच्चों मैं हूं आपकी बायो गुरु। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये मैं कह सकती हूं दावे से कि ये हर एक बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका जो NEET 2020 एग्जाम है जो आप देने वाले हैं या आप उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही है। सो, बच्चों वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा and I am 100% sure कि आपको इससे बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा। यस, yes, सबसे पहले जो बच्चे नए हैं मेरे चैनल पे और उन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो उसे सब्सक्राइब कर लें, और आपको जैसे ही लगे कि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो तुरंत लाइक बटन प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इसे शेयर करें, क्योंकि ये बेनिफिट सबको मिलना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। सो, बच्चों जो आज का वीडियो हमारा है वो है आपका NEET 2020 एग्जाम में आपके बायोलॉजी में चैप्टर वाइज कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं। मैंने 2009 से लेकर के 2019 तक के सारे पेपर्स को एनालाइज करके फिर मैंने आपके इस ईयर किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं, कितने क्वेश्चंस आने की एक्सपेक्टेशंस हैं, वो मैं आपको बताने वाली हूं, ताकि अगर आपके पास में टाइम कम बच रहा है तो आपको पहले उन यूनिट्स पे अच्छे से फोकस करना चाहिए जिनसे ज्यादा क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। और आपको यूनिट वाइज तो हो सकता है मिल जाए वीडियो कोई ना कोई जिसमें आपको ये बताया हो कि किस यूनिट से कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं, लेकिन ये चैप्टर वाइज वीडियो जो मैंने बनाया है कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आ सकते हैं, ये आपको कहीं और नहीं मिलेगा। सो बच्चों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए हम अपना स्टार्ट करते हैं। हमारे पास टोटल 38 चैप्टर्स हैं और पहला चैप्टर है हमारा द लिविंग वर्ल्ड। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको टेबल में दे रखा है, ये मैंने 2009 से स्टार्ट किया है और पूरा देते हुए यहाँ पे देखिए 2017 से 2019 तक दिया है और 2020 में इस चैप्टर से क्वेश्चन आता है। कभी-कभी बहुत ही रेयर ऐसा होता है कि इस क्वेश्चन ना दे, लेकिन इससे पिछले दो सालों में आप देखिए क्वेश्चंस बराबर आए हुए हैं। एक बार 2017 में गैप हुआ है, उसके अलावा भी दोनों फेज में आए हुए हैं 2016 के, तो डेफिनेटली इस बार आपको एक क्वेश्चन इस चैप्टर से जरूर मिलेगा। नेक्स्ट चैप्टर है आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से देखिए आपने 2016 से आपको 4 4 4 4 क्वेश्चंस कंटिन्यूअस मिले हैं। 2019 में आपको एक क्वेश्चन आया था इस चैप्टर से सिर्फ, तो इस बार आपको इस चैप्टर से 3 क्वेश्चन मिलने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट चैप्टर है आपका chapter third plant kingdom. Chapter third जो प्लांट किंगडम है बच्चों, इसमें आप देखिए 16 में दो आए थे क्वेश्चंस, उसके पहले चार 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 करके आए हुए हैं। 17 में भी फोर क्वेश्चंस आए थे, 18 में भी फोर क्वेश्चन आए हैं, 19 में सिर्फ वन क्वेश्चन आया है। तो डेफिनेटली इस साल आपको मिनिमम थ्री क्वेश्चंस तो इससे मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि उससे पहले वाले साल में सिर्फ एक क्वेश्चन आया हुआ है। और आप बाकी अगर देखें तो ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट रहा है, क्योंकि इसमें से देखिए कितने साल से अच्छे से क्वेश्चन आते रहे, तो इस साल तीन क्वेश्चन इससे जरूर से जरूर आने चाहिए। नेक्स्ट है आपका chapter four, that is the animal kingdom. Animal kingdom भी प्लांट किंगडम की तरह ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए थर्टीन में फोर आए थे, 2014 में भी फोर क्वेश्चन है, 15 में थ्री थे, 16 में थ्री, टू एंड 17 में इससे फाइव क्वेश्चन आए। जो अभी तक इसका मैक्सिमम है वो है फाइव क्वेश्चन। उसके बाद 18 में थ्री क्वेश्चन आए, क्योंकि आप 17 में फाइव आ चुके थे, इसलिए अब 19 में भी देखिए दो क्वेश्चन आए, तो डेफिनेटली इस साल क्वेश्चन दो से तो ज्यादा ही आएंगे, यानी कि तीन क्वेश्चन के अप्रॉक्स आ सकते हैं, या हो सकता है चार क्वेश्चन भी आपको इसके मिल जाए। नेक्स्ट चैप्टर है आपका chapter five, morphology of flowering plants. अब इस चैप्टर से जो बच्चों ज्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, पहले आते थे, देखिए पहले सेवन क्वेश्चन ट्वेल्व में पूछा गया है, फोर्टीन में फाइव क्वेश्चन आए हैं, टू थाउजेंड फिफ्टीन में फाइव, सिक्सटीन में इवन सेवन फाइव आए हैं क्वेश्चंस, फिर लेकिन सेवनटीन से आपका दो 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 क्वेश्चंस एक हो गया, लास्ट ईयर सिर्फ एक क्वेश्चन ही आया है, तो इस बार भी मुझे उम्मीद है कि इससे दो क्वेश्चन से ज्यादा नहीं पूछेंगे, अगर मैक्सिमम गए भी है तो थ्री क्वेश्चन से ज्यादा इससे नहीं आएगा। नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है anatomy of flowering plants. Yes, anatomy of flowering plants एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मैंने इसका एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन भी काफी अच्छे से दिया है, आप जाइए देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिलेंगे। और आप देखिए यहाँ पे 17 में भी फोर क्वेश्चन थे, 18 में भी फोर क्वेश्चन थे एंड 19 में भी थ्री क्वेश्चन थे, तो मुझे एक्सपेक्टेशन है कि इस साल भी इसमें थ्री क्वेश्चंस मिलेंगे ही मिलेंगे, थ्री से कम नहीं मिलने चाहिए, थ्री से ज्यादा हो सकते हैं बट थ्री से कम नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट चैप्टर है आपका स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस इन एनिमल्स, ये आपका चैप्टर नंबर सेवन है और इस चैप्टर से आपको 17 से देखिए एक क्वेश्चन आया है, 16 में सिर्फ दो क्वेश्चन है, उसके पहले भी दो एक दो एक क्वेश्चन ही आए हैं, ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आए थे। लास्ट ईयर इससे तीन क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो इस बार मुझे पूरी उम्मीद है कि इससे दो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो आपको अगर ये चीजें पता चल जाती है ना कि कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आने की एक्सपेक्टेशंस है, क्योंकि टीचर्स जब इस चीज को एनालाइज करके बनाते हैं तो डेफिनेटली उसमें कुछ ना कुछ ऐसी गारंटी जरूर होती है जो आपके एग्जाम में हेल्पफुल होगी। तो बच्चों बिलीव मी, मैंने बहुत डेटा एनालाइज करके तब आपके लिए ये वीडियो बहुत मेहनत से बनाया है, तो इसलिए आप इस पे बिलीव करें और अपनी प्रिपरेशन जरूर अच्छे से करें ताकि आपका इस बार NEET एग्जाम क्लियर हो जाए।
नेक्स्ट है आपका चैप्टर 8, cell the unit of life. Cell the unit of life जो है बहुत फेवरेट चैप्टर है और इस फेवरेट चैप्टर का जो फेवरेट पोर्शन है ना एग्जामिनर का, वो है बच्चों साइटोस्केलेटन वाला पोर्शन। अगर इस चैप्टर से, अ, सपोज दैट 4 क्वेश्चन आते हैं तो उसमें से आपको 1 टू 2 क्वेश्चन इस पोर्शन से ही सिर्फ मिल जाएंगे। एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन देखिए आपका इस चैप्टर का मैंने जो दे रखा है उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है मैंने चीजों को, साथ ही साथ इसमें मैंने मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का भी वीडियो बना रखा है, तो आप देखिए क्योंकि वो एक्सक्लूसिव वो एक्सप्लेनेशन आपका NEET 2020 का है और जो वीडियो मैंने क्वेश्चन का बनाया है मोस्ट एक्सपेक्टेड वो भी आपका NEET 2020 को ही दिमाग में रखते हुए बनाया है। तो इस बार जो उम्मीद है क्वेश्चन आने की वो आपकी 4 क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे और इससे हो सकता है कि 4 के अलावा 5 क्वेश्चन भी आपको इस चैप्टर से मिल जाए। नेक्स्ट है आपका biomolecules, that is the chapter 9। इससे आपको बच्चों ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं अब, क्योंकि देखिए पहले 16 में तो 5 थे मैक्सिमम जो रहा वो तभी रहा है, उसके अलावा 2 क्वेश्चन आए हैं, 1 आया है, 2 आया है, तो इस साल भी मुझे मोस्ट प्रोबेबली 1 क्वेश्चन से ज्यादा नहीं मिल रहा है, मैक्सिमम गया तो 2, इससे ज्यादा नहीं आएगा इस चैप्टर से। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 10, that is the cell cycle and cell division. Yes, ये चैप्टर अगर आप समझ लेते हैं अच्छी तरह से तो इसका मतलब आपको इस चैप्टर में कुछ भी रटने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि अगर इस चैप्टर का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाता है तो आपकी बहुत सारी चीजों के कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं। और ये सिर्फ NEET एग्जाम के लिए ही नहीं, आपके एम्स हो या कोई भी आपका मेडिकल एग्जाम जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं उन सभी के लिए चैप्टर इंपॉर्टेंट है और इस चैप्टर से आपके इस साल 2 क्वेश्चंस आने की उम्मीद है। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 11, that is the transport in plants. Yes, transport in plants से ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आपको इस बार एक क्वेश्चन मिल सकता है क्योंकि लास्ट ईयर इससे कोई भी क्वेश्चन नहीं था, तो एक क्वेश्चन आ सकता है इससे। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 12, that is the mineral nutrition. इससे भी लास्ट ईयर कोई क्वेश्चन नहीं आया था, उसके पहले 18 में एक क्वेश्चन आया था, 17 में फिर कोई क्वेश्चन नहीं आया था, तो इस साल जो इससे आ सकता है क्वेश्चन वो सिर्फ एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है इस चैप्टर से। नेक्स्ट आता है आपका चैप्टर 13, that is the photosynthesis in higher plants. Last year इस चैप्टर से कोई क्वेश्चन नहीं आया था, जो कि काफी सरप्राइजिंग रहा है कि कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, एटलीस्ट 1 क्वेश्चन तो इससे आ सकता था। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार आपको इससे 2 क्वेश्चंस मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि इसका जो बैक रिकॉर्ड है वो काफी अच्छा रहा है। 2 क्वेश्चन आए हैं, कभी 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं, कभी 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं। लास्ट ईयर ही ऐसा हुआ है जब उससे एक भी क्वेश्चन नहीं आया, तो इस बार 2 क्वेश्चन तो इस चैप्टर से आएंगे ही आएंगे। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 14, that is the respiration in plants. तो इस चैप्टर से भी आपके बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, बट 2 क्वेश्चन भी आते हैं। अच्छा, आप देखिए यहाँ पे कुछ चैप्टर्स हैं जिनसे एक क्वेश्चन आता है, 2 क्वेश्चन आता है, तो ऐसा मत कीजिएगा कि आप उन चैप्टर्स को सबसे लास्ट में पढ़ रहे हैं। कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जो बहुत ही सिंपल होते हैं, बहुत ही साइज वाइज आप देखें तो उनके बहुत छोटे चैप्टर्स होते हैं जो आपके विद इन आवर कंप्लीट हो जाते हैं।
और उन चैप्टर्स को कंप्लीट करने से ही आपको दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन अगर एग्जाम में मिल रहे हैं तो आप उनको जरूर फोकस करिए। बाकी जो चैप्टर्स ऐसे हैं जिनसे आपको तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन मिल रहे हैं, कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिनसे छह क्वेश्चन तक मिल सकते हैं, तो उन चैप्टर्स को हमें मेजर रूप से तैयार करना है। बाकी इन चैप्टर्स को भी हमें इग्नोर नहीं करना है। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 15, that is the plant growth and development. Yes, इस बार इससे अभी तक एक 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 क्वेश्चन आए हैं। अगर मैक्सिमम इसमें बढ़ा इस बार क्वेश्चन तो दो क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि इसका बैक रिकॉर्ड जो रहा है वो टू फोर टू ऐसा रहा है। बट इधर कुछ सालों से 16 से इसमें वन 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 क्वेश्चन आए हैं, 18 में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, 19 में वन आया था। तो हो सकता है कि इस बार जो है 2020 में इस बार आपको दो क्वेश्चन इससे मिले। फिर आता है आपका चैप्टर 16, that is the digestion and absorption. बच्चों 19 में इससे क्वेश्चन आया था, 2019 में 3 क्वेश्चन थे, 18 में 1 क्वेश्चन था, 17 में 4 क्वेश्चन थे। तो जैसे इसका डिक्रीज हो रहा है धीरे धीरे चल के, तो इस बार आपको इससे दो क्वेश्चंस मिल सकते हैं। नेक्स्ट है आपका breathing and exchange of gases. इस चैप्टर से आपको वन क्वेश्चन मिलेगा, क्योंकि लास्ट ईयर दो क्वेश्चन इससे आ चुके हैं, उसके पहले भी वन वन क्वेश्चन ही आए हैं, तो एक क्वेश्चन ही उम्मीद है इस बार आने की। अगर ज्यादा से ज्यादा गया तो एक क्या दो क्वेश्चन हो सकते हैं इसके, इससे ज्यादा इस चैप्टर से नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 18, that is the body fluids and circulation. इस चैप्टर से आपको एक क्वेश्चन मिल सकता है इस बार, क्योंकि जो लास्ट ईयर आपके इससे आए हुए हैं वो 18 में भी दो क्वेश्चन आ चुके हैं, 19 में भी दो क्वेश्चन आ चुके हैं, उसके पहले 17 में आपका एक क्वेश्चन आया था। तो इस बार जो 2020 NEET एग्जाम है उसमें आपको एक क्वेश्चन इससे मिल सकता है। चैप्टर 19 है आपका excretory products and their elimination. इस चैप्टर से, ये चैप्टर काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इसको अगर आप अच्छे से डायग्राम इसके समझ लेते हैं, कुछ प्रोसेसेस समझ लेते हैं, तो आप इसका जो एक क्वेश्चन भी अगर आ जाएगा इससे तो आप उसको पूरा अच्छी तरह से कर लेंगे, बिल्कुल गलत नहीं होगा। और इसका एक्सप्लेनेशन जो आप देखिए तो आपको उससे ये चीजें अच्छे से और क्लियर हो जाएंगी और आपको ये चैप्टर फिर टफ नहीं लगेगा। बच्चों बच्चों ये वीडियो मैंने बहुत मेहनत से बनाया है, तो इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक जरूर करें। नेक्स्ट है आपका chapter 20, that is the locomotion and movement. Locomotion and movement chapter जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इससे आपको एक दो क्वेश्चन डेफिनेटली मिलता है। बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, बहुत आसानी से कवर किया जा सकता है, इसलिए आपको इस साल जो इससे आने की संभावना है वो एक क्वेश्चन की है। नेक्स्ट है आपका chapter 21, that is the neural control and coordination. Very interesting chapter and it's important also. जो इसका बैकलॉग रहा है उसमें थ्री क्वेश्चन जो है अभी तक मैक्सिमम गए हैं, पिछले कुछ सालों से इसमें से देखिए दो क्वेश्चन ही आए हुए हैं, तो इस बार इस चैप्टर से तीन क्वेश्चन आने की उम्मीद है।
नेक्स्ट है आपका chemical coordination and regulation. Chemical coordination and regulation बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इसमें आप बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे पढ़ने में। तो आपका जो इस चैप्टर से आ सकते हैं क्वेश्चन, वो इस बार तीन क्वेश्चन आने की उम्मीद है, क्योंकि इसका जो हाईएस्ट गया हुआ है वो अभी तक फोर गया हुआ है और वो 2016 में था, और उसके बाद 17 में भी थ्री थे, 18 में भी थ्री थे और 19 में सिर्फ दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो डेफिनेटली इस बार वो वापस से इंक्रीज करेंगे इस चैप्टर को और तीन क्वेश्चन देंगे। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 23, that is the reproduction in organism. और इस चैप्टर से इस बार मुझे उम्मीद है कि दो क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि लास्ट ईयर इससे कोई क्वेश्चन नहीं दिया था। 18 में क्वेश्चन आए थे, तीन क्वेश्चन आए थे और उसके पहले दो सालों में इन्होंने देखिए कोई क्वेश्चन इससे नहीं दिया है। तो इस बार जो उम्मीद है कि इस चैप्टर से दो क्वेश्चन तो देंगे ही देंगे। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 24 sexual reproduction in flowering plants. और इस चैप्टर के आपको इस बार मिल सकते हैं फोर क्वेश्चन, क्योंकि लास्ट ईयर इससे मिले थे सिक्स क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन आए थे, हाईएस्ट है इसका। 18 में थ्री क्वेश्चन आ चुके हैं, 17 में सिक्स आए थे, फिर फोर थे, टू थे। तो इस बार जो उम्मीद है वो बच्चों फोर क्वेश्चंस की मुझे उम्मीद है, हो सकता है आपको फोर टू फाइव के बीच में भी मिल जाए। ओके, नेक्स्ट है आपका chapter 25 that is the human reproduction. Human reproduction में आपको इस बार तीन क्वेश्चन मिल सकते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर सिर्फ दो क्वेश्चन पूछे गए थे और उसके पहले 18 में फोर क्वेश्चन थे, 17 में थ्री, 16 फेज टू में आपके फाइव क्वेश्चंस आ चुके हैं। और आप देखिए यहाँ पे एक डेटा है 2010 का, यहाँ पे इस चैप्टर से 11 क्वेश्चंस पूछे गए थे। इतना high number of question I think किसी और सब चैप्टर से नहीं आया हुआ होगा अभी तक NEET एग्जाम में। तो अब जो है इसका डिक्रीज हो चुका है काफी लेवल, तो डेफिनेटली इस बार आपको तीन क्वेश्चन तो इस चैप्टर से मिलेंगे ही मिलेंगे। अगर इंक्रीज होता है डेटा तो थ्री टू फोर क्वेश्चंस अराउंड आपको मिल सकते हैं। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 26 that is the reproductive health. Reproductive health chapter से आपको इस बार टू क्वेश्चंस मिल सकते हैं और ये चैप्टर ज्यादा मेहनत का भी नहीं है। डिजीजेस है, उनके नेम है, कॉजेस है, प्रिवेंशन है, वो आपको पढ़ना है और आपको बहुत ही इजीली आप इसके अगर दो क्वेश्चंस भी आते हैं तो आप उसे आसानी से गेन कर सकते हैं। बच्चों 90 क्वेश्चंस में आपके लिए हर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि जनरली ऐसा होता है जो मेडिकल वाले बच्चे होते हैं उनकी फिजिक्स पोर्शन थोड़ा वीक होता है, तो आपका जो ये बॉटनी और जूलॉजी का पोर्शन है ना, ये आपको बिल्कुल स्ट्रांग रखना है। इसमें आपको बिल्कुल भी माइनस मार्किंग देनी ही नहीं है, आपका बिल्कुल भी मार्क्स निगेटिव नहीं जाना चाहिए, ताकि आप बाकी का अगर कहीं आपका निगेटिव हो रहा है तो उसको अच्छी तरह से कवर अप कर लीजिए, क्योंकि जो चीज टफ है तो वो सबके लिए ही टफ है और जो चीज इजी है वो सबके लिए ही इजी है। तो competition is equal for everyone, तो आपको जो ज्यादा मेहनत कर ले जाएगा बच्चा वही इसको क्वालिफाई कर पाएगा, अदरवाइज फिर सोचते ही रह जाना है। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 27 that is the principles of inheritance and variations. Very interesting chapter, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन है, आप देख सकते हैं मेरे वीडियोस में ही आपको एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन में मिल जाएगा। इसके मैंने और वीडियोस भी बना रखे हैं, लॉज के बहुत सारे बना रखे हैं इसके, आप चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। लास्ट ईयर इस चैप्टर से सिक्स क्वेश्चन आए थे, 18 में इससे फाइव क्वेश्चन आ चुके हैं, 17 में फाइव आ चुके हैं एंड 2016 फेज वन में सिक्स क्वेश्चन थे एंड फेज टू में थ्री क्वेश्चन थे। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार इससे हो सकता है आपको फोर क्वेश्चंस मिले, क्योंकि जो पहले के साल रहे उनमें अच्छे नंबर में इससे क्वेश्चंस आए हैं, तो हो सकता है कि इस बार वो थोड़ा सा इससे रिड्यूस करे नंबर ऑफ क्वेश्चन और आपको फोर क्वेश्चंस के अप्रॉक्स दे। नेक्स्ट है आपका chapter that is the molecular basis of inheritance. Very important chapter, very interesting chapter, आप बिल्कुल बोर नहीं होंगे इसको पढ़ने में। और इसका नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आते हैं वो बहुत ही अच्छा रहा है। देखिए 17 में 7 क्वेश्चन थे, 18 में 5 क्वेश्चन थे, 19 में 6 क्वेश्चन थे, तो इस बार मुझे उम्मीद है कि इससे 5 क्वेश्चंस तो आएंगे ही आएंगे। तो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़िएगा, एक्सप्लेनेशन आप मेरे चैनल पे ही देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 29 एवोल्यूशन। एवोल्यूशन चैप्टर से इस बार मुझे उम्मीद है कि 3 क्वेश्चंस आएंगे, क्योंकि देखिए 17 में यहाँ पे 0 क्वेश्चंस थे और उसके पहले 3 3 थे, फिर 1 2 थे, 18 में इससे 3 क्वेश्चंस आए हुए हैं एंड 19 में इससे 4 क्वेश्चन आए हुए हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इस बार इससे 3 क्वेश्चंस आ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका chapter 30 that is the human health and diseases. Human health and diseases जो है एक काफी अच्छा चैप्टर है और काफी इंटरेस्टिंग है, ज्यादा कुछ इसमें समझने का नहीं है। अगर आपको डिजीजेस नेम और उनके कॉज, उनके प्रिवेंशन अच्छे से याद हैं तो आप इस चैप्टर को अच्छे से कवर कर सकते हैं और उसके साथ आप 3 क्वेश्चंस का बेनिफिट तो मिनिमम ले ही सकते हैं। हो सकता है इस बार आपको इसके 3 से अलावा या फिर 4 क्वेश्चंस भी मिल सकते हैं। थोड़ा सा डेटा वेरी हो सकता है क्योंकि पेपर तो किसी और ने ही सेट किया था, मैं आपको पिछले डेटा को देख करके एनालाइज करके बता रही हूँ कि इतने क्वेश्चंस आ सकते हैं, जो कि आपका काफी हद तक आप देखेंगे एग्जाम में कि आपको ये काफी हद तक मैच करेगा आपके पेपर से। नेक्स्ट है आपका chapter 31 that is the strategies for enhancement in food production. इससे आपको इस बार 2 क्वेश्चन मिल सकते हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे नहीं आते हैं। लास्ट ईयर 3 आ चुके हैं, 18 में एक ही था, 17 में 2 क्वेश्चंस थे, तो इस बार मुझे उम्मीद है कि इस चैप्टर से 2 क्वेश्चन तो मिलेंगे ही आपको। नेक्स्ट है आपका chapter 32 that is the microbes in human welfare. Very very good chapter, it's and it is very simple to understand. आपको कुछ अच्छे नेम्स होंगे उनको लर्न करना होगा, बहुत सारी ट्रिक्स अवेलेबल है उनसे लर्न कीजिए। एंड लास्ट ईयर इससे 6 क्वेश्चन आ चुके हैं, 18 में तो एक क्वेश्चन ही आया था, 17 में देखिए 3 क्वेश्चन आ चुके हैं। जो मैक्सिमम क्वेश्चन आए थे वो 2012 में था, 7 क्वेश्चन आए थे इससे। तो इस बार जो उम्मीद है इससे 2020 NEET एग्जाम में वो 4 क्वेश्चंस की उम्मीद है कि 4 क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। बच्चों ये वीडियो अभी तक कहीं पे भी आपको नहीं मिलेगा इस तरह से एक्सप्लेन करके जो मैंने आपको दिया है हर एक चैप्टर को अलग एनालाइज करके, तो इस तरह का वीडियो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो बच्चों इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर में मैं आपके लिए जो भी इस तरह के वीडियोस बनाऊं वो आप तक जरूर पहुंचे और आपको उससे जरूर बेनिफिट मिले। और जितना हो सके आप इन वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी बेनिफिट मिल सके और मुझे मोटिवेशन मिले।
और साथ ही साथ मैं एक और बात आपसे कहना चाहती हूँ, अगर आपको इस तरह का वीडियो फिजिक्स के लिए और केमिस्ट्री के लिए भी अगर चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में यस टाइप करें along with the subject, physics yes, chemistry yes. मेरे पास अगर 20 कमेंट से भी ज्यादा कमेंट मुझे मिल जाते हैं यस के, तो definitely I will prepare a video for the physics separately and chemistry also for the expected number of questions for the NEET 2020 exam. So बच्चों, आप जितना ज्यादा जल्दी मुझे बताएंगे उतने जल्दी मैं आपके लिए अगला वीडियो इसका प्रिपेयर कर दूंगी। बाकी मैं जो बायोलॉजी के वीडियोस आपके प्रिपेयर करती हूँ डेली वो मैं अपलोड करूंगी, बट मैं इनके जो फिजिक्स और केमिस्ट्री के वीडियोस हैं इसके ही जैसे वो मैं आपको तभी दूंगी जब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि आपको चाहिए या फिर नहीं चाहिए। Okay guys, so next chapter है आपका चैप्टर 33, that is the biotechnology principles and processes. इस चैप्टर में आप देखिए आपको लास्ट ईयर 2 साल से जो हो रहा है, पिछले 2 सालों से आपको टू टू क्वेश्चंस मिले हैं, बाकी उसके पहले 4 क्वेश्चंस मिले हुए हैं। जो हाईएस्ट गया है number of question that is the 5। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार इस चैप्टर से आपको 3 क्वेश्चंस तो मिलेंगे ही। नेक्स्ट है आपका biotechnology in and its applications. तो इस चैप्टर से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस तो नहीं पूछे जाते हैं, जो हाईएस्ट नंबर ऑफ क्वेश्चन है इस चैप्टर का वो है 3। पिछले सालों से इसके नंबर काफी रिड्यूस कर दिए गए। देखिए 16 में भी 1 था, 17 में भी 1 था, 18 में 2 थे, 19 में 1 था, एंड इस साल मुझे उम्मीद है कि 2 क्वेश्चन इस चैप्टर से आ सकते हैं। बच्चों अब है आपका चैप्टर 35, that is the organisms and population. इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस अभी तक आए हैं बच्चों, 16 में 4 क्वेश्चन थे, फिर 3 क्वेश्चंस आए 17 में, 18 में आपके 4 क्वेश्चंस आए, 19 में आपके 2 क्वेश्चंस आए। तो इस बार उम्मीद है कि 3 क्वेश्चंस आपको इस चैप्टर से मिलेंगे ही मिलेंगे। नेक्स्ट है आपका चैप्टर that is the 36 ecosystem. ये चैप्टर काफी थ्योरी टाइप के हैं तो इनमें बच्चे थोड़ा सा पढ़ने में बोरी, बोर हो जाते हैं। तो इस बार जो आपको उम्मीद है इस चैप्टर से आने के क्वेश्चन, वो मुझे एक नंबर, एक क्वेश्चन आने की उम्मीद है कि इस चैप्टर से आपको एक क्वेश्चन मिल सकता है। नेक्स्ट है आपका चैप्टर 37 that is the biodiversity and conservation. ये आपके प्रीवियस वाले चैप्टर से ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी आ जाती है और बहुत सारे कंजर्वेशन के आ जाते हैं, तो यहाँ पे कई सारे नेम्स ऐसे होते हैं जो आपको याद रखने होते हैं और उन पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे आपकी इस साल आने की जो उम्मीद है वो है 2020 में 2 क्वेश्चंस एंड एक क्वेश्चन आपका लास्ट ईयर आया था, बाकी डेटा आप पूरा यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका last chapter that is the environmental issues. Last है बट नॉट लीस्ट, क्योंकि ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है और लास्ट ईयर इससे 6 क्वेश्चंस आए थे बच्चों, 6 क्वेश्चन। सो बच्चों 6 क्वेश्चन आ चुके हैं, तो इट मींस इस बार भी इससे आपको मिनिमम 3 क्वेश्चंस तो मिलेंगे ही मिलेंगे और हो सकता है कि आपको 4 क्वेश्चंस भी इससे मिल जाए। ठीक है, ज्यादा मुझे उम्मीद नहीं है इससे 7 या 8 क्वेश्चंस की, इसलिए क्योंकि लास्ट ईयर ही 6 आए हैं और उससे पहले का अगर डेटा हम देखते हैं तो इतने ज्यादा नहीं रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चंस।
जो 9 में था वो आपके 8 क्वेश्चंस आए थे, उसके बाद जो हाईएस्ट गया है वो 6 2019 में गया है, 10 साल बाद। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार आपको 3 से 4 क्वेश्चन इस चैप्टर से मिल जाएंगे। सो, बच्चों, ये थी पूरी कंप्लीट एनालिसिस आपके बायोलॉजी एग्जाम के लिए NEET 2020 के हर एक चैप्टर की। और बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। और जो बात मैंने आपसे वीडियो के बीच में कही थी कि अगर आपको ऐसा ही फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे फिजिक्स यस, केमिस्ट्री यस लिख करके दीजिए, तो ही मैं जाकर के आपके लिए इसका वीडियो बनाऊंगी, केमिस्ट्री का सेपरेट एंड फिजिक्स का एक और वीडियो सेपरेट। सो, अगर मेरे पास 20 से ज्यादा कमेंट्स आ जाते हैं तो, तो मैं बनाऊंगी, अदरवाइज जो मैं बायोलॉजी के जो आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के वीडियोस हैं वो मैं डेली अपलोड कर रही हूं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपका इस बार NEET 2020 एग्जाम क्लियर हो जाए और आपको इन वीडियोस से मैं गारंटी लेती हूँ कि आपको हेल्प मिलेगी ही मिलेगी। So guys, thank you for watching this one and bye bye for this time. Don't forget to press the like button and also share with your friends so that they will also get benefit from it. And guys, so stay tuned with Biomania and enjoy the knowledge. So bye bye for this time.